पर ये जातिगत समीकरण क्या कुछ बिगड़ेंगे? संजय, आप क्योंकि इस मामले के एक्सपर्ट हैं, ये राजपूतों की नाराजगी, साथ में पुट आ रहा है कि भाई त्यागी भी नाराज हो गए हैं, कुछ गुज्जर टूट रहे हैं, जो एक रेनबो कोएलिशन मंडलीकरण आपके जुड़ने से पहले सोशल इंजीनियरिंग में बीजेपी की बात कर रहा था, उसमें कहीं पेंच आ गया है क्या, खास उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में देखें तो?
देखिए संदीप, इस तरह की चर्चाएं मैं अक्सर चुनाव के पहले सुनता हूं, चाहे विधानसभा के चुनाव हो, लोकसभा के चुनाव हो, आप यूपी की बात करें, राजस्थान की भी ऐसे ही कुछ चर्चा होती है।
हम्म
लेकिन मुझे लगता है कि ये कहते हैं गली गली मोहल्ले मोहल्ले वाली राजनीति मैं नहीं समझने की कोशिश करता, क्योंकि मुझे लगता है इसमें काफी मिस्टेक्स होने की गुंजाइश होती है और हम एक ऐसा धारणा बना लेते हैं कि सारे राजपूत वोटर बीजेपी से नाराज दिख रहे हैं।
हम्म
ये राजस्थान में भी ऐसा ही है। और मैं किस लिए कह रहा हूं, क्योंकि मैंने पिछले दो तीन चुनाव में देखा और इस बार भी मुझे ऐसे ही नैरेटिव दे रहे हैं लोग कि राजस्थान में आठ सीटों पर, दस सीटों पर कांग्रेस जीत रही है। मुझे ऐसा होता हुआ दिखाई नहीं पड़ता। नाराजगी होती है, टिकट जब बंटवारे होते हैं उस वक्त थोड़ी बहुत नाराजगी होती है, बट फाइनली बड़ी संख्या में लोग पार्टी को वोट करते हैं और ये सारी चीजें धीरे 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 दरकिनार हो जाती है। तो ऐसी घटनाएं हो रही होंगी, मैं मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन उसका एग्रीगेशन एग्रीगेशन नहीं होता है कि अब वो बिल्कुल बीजेपी जो है या किसी पार्टी के खिलाफ किसी खास समुदाय की नाराजगी हो रही है तो पार्टी बिल्कुल मुश्किल में आ जाएगी। और लोकसभा के चुनाव में तो थोड़ा मुश्किल है क्योंकि कंस्टिट्यूएंसी बहुत बड़ी होती है।
कॉन्स्टिट्यूएंसी बहुत बड़ी होती है, लेकिन जो ये सवाल उठाए जा रहे हैं इसमें देखिए राजनीतिक बहुत सारे पेंच भी और राजनीतिक खेल पर्दे के पीछे क्या हो रहा है कि जी योगी आदित्यनाथ बने रहेंगे क्या मुख्यमंत्री, ये एक बड़ा सवाल उठाया जा रहा है, या वीके सिंह को टिकट क्यों नहीं दिया गया?
तो देखिए, मैं सर्वेक्षण करता हूं और उसके आधार पर विश्लेषण करता हूं। सर्वेक्षण में कोई ऐसी विधि नहीं है जो ये बता पाए कि वीके सिंह को क्यों नहीं दिया गया। लेकिन मुझे लगता है कि सिर्फ वीके सिंह अकेले नहीं है जिन्हें टिकट नहीं दिया गया। दिल्ली के तो सात में से छह लोगों को की टिकट काट ली गई, तो वो भी सवाल पूछा जा सकता है कि उनको क्यों टिकट काट दिया गया। कई दूसरे राज्यों में भी ऐसा हुआ होगा कि कुछ जो लगता है कि हाँ भाई अच्छे खासे नेता, लेकिन उनकी टिकट कट जाती है।
हम्म
तो अब तो मंत्री पद में भी देखा गया, अचानक मंत्रिमंडल का विस्तार होता है और कई ऐसे नेता जो बड़े अच्छे मंत्री एक तरह से गिने जाते हैं, लेकिन अचानक उनका सफाया हो जाता है। तो बहुत बड़े अर्थ निकालने की मैं कोशिश नहीं करता कि इनको क्यों टिकट काट दिया गया।
तो आप इसे मतलब ओवर रीड नहीं कर रहे हैं, ये फेयर पॉइंट है आपका। पर क्या ये नाराजगी दरअसल और मुद्दों का प्रकटीकरण भी है क्या कि बेरोजगारी, महंगाई, किसानी का मुद्दा भी जो गौण हुए?
बिल्कुल मैं ओवर रीड नहीं करता।
भाई बीजेपी की जबरदस्त जीत उत्तर प्रदेश में भी देखिए, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, अभी ताजे चुनाव का भी मैं जिक्र करूं कि भाई यहां पर किसान आंदोलन की गूंज दिखाई देगी, वो कोई गूंज दिखाई नहीं दी। तो जो संजय कह रहे हैं ये छोटी मोटी नाराजगी है या ये दरअसल प्रकटीकरण और समस्याओं को लेकर उनकी तंगी उनसे आहत होकर भी दिखाई जा रही है?
देखिए, मैं मोटे तौर पर संजय जी कह रहे हैं उससे मैं सहमत हूँ। पहली बात तो यह है।
हम्म
दूसरी बात यह है कि आपने अभी दो सर्वेक्षण अपने चैनल पर दिखाए, एक सी वोटर वाला और एक जो संजय जी ने लोकनीति का किया वो।
हम्म
दोनों में महंगाई और बेरोजगारी लोगों के दिमाग में मुद्दे के तौर पर मौजूद हैं और उनका अच्छा खासा प्रतिशत है।
हम्म
किसी और दूसरे मुद्दे के मुकाबले वो बहुत आगे हैं, कई कई गुना आगे हैं। दूसरी बात, तीसरी एक और तथ्य की तरफ मैं आपका ध्यान खींचूंगा, वो आपके यहीं सर्वे में आया कि जब लोगों से ये पूछा गया कि आपकी आपकी समस्याएं कौन हल कर सकता है, तो बत्तीस फीसदी लोगों ने कहा कि भाजपा हल कर सकती है, सत्रह अठारह फीसदी लोगों ने कहा कि कांग्रेस हल कर सकती है और तैंतालीस फीसदी लोगों ने कहा कि हमारी समस्याएं कोई नहीं हल कर सकता।
हाँ, सत्ताईस और तेईस फीसदी। हम्म
ये ये भी आपने दो दिन पहले सर्वे किया था, उसमें ये आया था।
हम्म
ये एक मैंने यशवंत देशमुख को अलग से बुला के इसके लिए बधाई भी दी कि ये आंकड़ा आपने इस तरह सवाल पूछा उससे निकल के आया आंकड़ा है। ये आंकड़ा बहुत महत्वपूर्ण है। ये आंकड़ा बताता है कि पिछले दस साल से एक सरकार चल रही है, उसको तैंतालीस फीसदी लोग ये मानते हैं कि हमारा ना विपक्ष की कोई पार्टी हल करने की क्षमता रखती है हमारी, ना ही जो दस साल से सरकार चला रही है वो हल कर सकते हैं।
तो मुद्दा विहीन और मुद्दा विहीन विपक्ष विहीन के साथ साथ क्या यहाँ पर कि समाधान विहीन भी कुछ समस्याएं हैं क्या?
तो अनमनापन इसलिए है लोगों में। देखिए, लोगों में बाकायदा खासी निराशा है इस प्रणाली से, नेताओं से, पार्टियों से और सरकार या सरकारों से। उसका दूसरा उदाहरण मैं आपको देता हूं।
हम्म
सबसे ज्यादा वोट डालने के लिए उत्साहित कौन होता है? जो पहली बार का वोटर है, जो 18 साल का हो गया है, उसे चाहिए कि फुर्ती से जाके अपने वोट को रजिस्टर कराए।
हाँ। हम्म
लेकिन तथ्य हमारे सामने है, पूरे देश में ऐसे वोटर केवल अड़तीस फीसदी उन्होंने अपने आप को रजिस्टर कराया है। पूरे देश में जो
सौ में से फर्स्ट टाइम वोटर्स में सिर्फ अड़तीस ने अपना वोट ईवी अपना पहचान पत्र बनवाया है।
केवल अड़तीस फीसदी लोग जो, सिर्फ अड़तीस फीसदी, हाँ जी जी हाँ औसत में किसी जगह ज्यादा है, किसी जगह अट्ठारह वो है, लेकिन पूरे देश में अड़तीस, इसका मतलब है लोगों, लोग अपनी जिंदगी की जद्दोजहद में लगे हुए हैं।
हम्म वो ठीक है, औसत, हाँ।
महंगाई बेरोजगारी के चक्कर में लोग फंसे हुए हैं, नौजवान खासतौर से फंसा हुआ है और उसको ज्यादा समझ में नहीं आ रहा है कि हम क्यों उत्साहपूर्वक लाइन में लगे हैं, अपना वोटर आई कार्ड बनवाएं और वोट वोट डालने के लिए जाएं, वहां की लाइन में लगे, क्यों हमारा काम तो कोई करता ही नहीं है, है?
हम्म ये किसके लिए एडवांटेज है, किसके लिए फायदे में है ये?
पहली बात, सारे पूरे पूरे लोकतंत्र के पूरे लोकतंत्र के लिए ये बहुत नुकसानदेह है, हानिकारक है।
एनडीए के लिए कि इंडिया के लिए, सत्ता पक्ष के लिए या विपक्ष के लिए? हानिकारक है बिल्कुल।
और अनमनेपन में क्या होता है, चूंकि विपक्ष इस लोक इस चुनाव के अंदर कोई हवा नहीं भर पा रहा है, कोई उत्साह नहीं फूंक पा रहा है, सरकार के खिलाफ जो एंटी इनकम्बेंसी है उस एंटी इनकम्बेंसी को बढ़ावा नहीं पा रहा। अब संजय जी का सर्वेक्षण कहता है कि पिछली बार के मुकाबले इस बार इस सरकार को फिर से चुनवाने के लिए जो अंतर है, चुनवाने के समर्थक और चुनवाने के विरोधियों में, वो केवल पांच फीसदी रह गया है। पिछली बार ये अंतर आठ फीसदी था।
यानी 2019 में ये अंतर आठ फ़ीसदी था, अब केवल पांच फ़ीसदी कह रहे हैं।
हम्म।
तो सुहास पलसीकर जैसे विद्वान राजनीति शास्त्री ये कहते हैं कि ये पांच फ़ीसदी का अंतर जो है बहुत ही प्रिकेरियस है।
हम्म।
BJP is placed precariously because of this very narrow cushion of five percent.
hmm. हम्म।
तो अब ये इस तरह की बातें हैं, तो विपक्ष जो है ना इसका फायदा उठाकर इस चुनाव को पंप नहीं कर पा रहा है, एंटी इनकम्बेंसी का लाभ विपक्ष नहीं उठा पा रहा है, इसकी वजह से और भी ज्यादा अनबनापन है।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।